बिहार के गुपाल गंज से बड़ी खबर सामने आ रही है जिसमें जोरदार धपका मार दिया है जोरान बस में सवार दो दर्जन से द्यादा पुलिस के जवान बुरी तरह जखमी हो गए जबकि तीन जवानों की मौत हो गए महीं पुलिस ने शब को पोस्ट माटम कराने की प्रक्रिया में चुट कही है जबकि जखमी जवानों का इलाज गुपाल गंज सदरस अताल के इमर्जेंसी वार्ड में चल रहा है मृत्यक जवानों में पवन में तो अश्योक उराव और दिगविजे के रूप में उनकी पहचान हुई दरसल घटना के संदर में बताया जा रहा है ये लोग सबा चुनाओ को लेकर गुपाल गंज के पुलिस लाइन से तीन बस पर सवार सौसे ज़ादा पुलिस कर्मी सुपाल के लिए रविवार को रवाना हुए थे इसी बीच जवानों से भरी बस जैसे ही सिद्वलिया थाना शेत्र बरहिमा मोड के पास पहुची और बरहिमा मोड के पास नाश्टा करने के लिए बस रुकी तबी एक अनियंत्रित कंटेनर ने खड़ी जवान से बरी बस में जोड़दार धक्का मारती है धक्का लगते ही बस में सवार जवान 40-45 लोगों में से करीब दो दर्जन से ज़ादा जवान गंभीर रूप से जखमी हो गए जबकि तीन जवानों की मौत हो गए महिस्तानी लोगों के सायोक से बस से सभी जवानों को बाहर निकाला गया और सदर अस्पताल में भट्ती कराया गया जहां जवानों की सित्थी को देखते हुए उन्हें बैतर इलाज के लिए रेफर किया गया तीन बस जवान सवार होकर रास्ते में खाने के लिए ठावय पर रुके वे थे हाईवय के किनारे और पीछे से कंटेनर आकर बस को जो है वो धक्का मारतिया जिसमें हमारे कुछ जवानों की कैशिवलिटी हो गई है हमारे दो जवान की नित्य हुई है और करीब 10-15 जवान घायल हुए है हम लोग उनका बेस ट्रिट्मेंट देने का पुरा प्रयाश कर रहे हैं इसमें से वह दो लोग रेफर किये गए हैं बेहतर उप्शार के लिए उनकी हलाद अभी इस्तिती समान है पुरा पुरा कराने सब्सक्राइब अब लोग बनते आ रहे हैं इतनी करवाई तेजी से कर रहे हैं अरोप लगा है तो हम लोग के साथे क्या करें देखें आदला परवाही का नतीजा क्या हुआ और सुबह की सतरह खाना बना हुआ मेस में सरकारी मेस है उसके बाद अपनी नोक्री बचाने पीछे सब्सक्राइब ते लृचक्राइबोरोग निष्मग सब्सक्राइब गराएं रतया हैं एक जुब बंशरा तको आरहिकणी कर दिए बहुद दो अधरी पह्यंतर में जो खोक्री हो गया गया है एक अज़िए खृलिंयों फ्रोड झुट रहुँदी में रखृताई अभी तू नहीं का सकते हैं दे रहा है मौत भी हुए है